हेलो बच्चों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज का जो वीडियो है <clears throat> वो हमारा कल के वीडियो से ही आगे है, कक्षा बारह के रसायन विज्ञान में सेकंड पार्ट का <clears throat> ये पार्ट टू है, उसमें दूसरा लेक्चर है। दूसरे लेक्चर में हम लोग आज पढ़ रहे हैं, देखिए क्या पढ़ रहे हैं हम लोग आज। आज हम लोग पढ़ेंगे मोनोहैलोजन व्युत्पन्न। मोनोहैलोजन व्युत्पन्न को क्या कहते हैं? <clears throat> मोनोहैलोजन व्युत्पन्न का दूसरा नाम है Alkyl halides. क्या है? Alkyl halides. तो हम लोग आज पढ़ेंगे Alkyl halides क्या होते हैं, Alkyl halides या मोनोहैलोजन व्युत्पन्न क्या होते हैं, हम लोग आज इसके बारे में पढ़ाई करेंगे। ठीक है, तो जो मोनोहैलोजन व्युत्पन्न जो होते हैं वह क्या होते हैं कि एल्केनों के मोनोहैलोजन व्युत्पन्न ही क्या कहलाते हैं? Alkyl halides कहलाते हैं। एल्केनों के मोनोहैलोजन, एल्केनों के मोनोहैलोजन व्युत्पन्न क्या कहलाते हैं? Alkyl halides कहलाते हैं। ये आपको ध्यान में रखना है कि एल्केनों के मोनोहैलोजन व्युत्पन्न जो होते हैं, एल्केनों के जो मोनोहैलोजन व्युत्पन्न होंगे वो आपके क्या कहलाएंगे? एल्केन, हेलो एल्केन्स कहलाएंगे। ठीक है, और उसी को आप क्या कहते हैं? उसी को आप कहते हैं Alkyl halides. क्या कहते हैं? Alkyl halides. ठीक है, तो आप लिख सकते हैं कि एल्केनों के मोनोहैलोजन व्युत्पन्न, एल्केनों के मोनोहैलोजन व्युत्पन्न व्युत्पन्न क्या कहलाते हैं? Alkyl halides कहलाते हैं या Alkyl halides कहलाते हैं। ये ठीक है, जो Alkyl halides होते हैं, आपको बताया गया कि जो एल्किल होते हैं उसको आर से और हैलाइड जो परमाणु होते हैं उसको एक्स से, किससे? एक्स से। Alkyl halides को किससे प्रदर्शित किया जाता है? आर एक्स से प्रदर्शित किया जाता है। क्लियर? इसमें आर एल्किल समूह है और आर बराबर जो होते हैं आपके वो क्या होते हैं? आर इक्वल टू होगा C H three, C two H five, C three H seven, ये आपके क्या है? एल्किल समूह है, आर इक्वल टू है। एक्स बराबर जहाँ पर होता है जो हैलाइड्स परमाणु होते हैं क्लोरीन, ब्रोमीन, ठीक है, फ्लोरीन, आयोडीन, ये सब जो आते हैं ये किस में आते हैं? हैलाइड्स प्रमाण के। अब आपको पढ़ना है Alkyl halides के यौगिक को, तो एल्किल समूह आर है और एक्स आपका हैलाइड्स है, तो Alkyl हैलाइडों के यौगिक को आपको पढ़ने हैं। क्लियर? तो देखिए आपने समझा कि एल्केनों के मोनो, एल्केनों के हैलोजन व्युत्पन्न यानी एल्केनों के मोनो हैलोजन व्युत्पन्न, क्या <coughs> एल्केनों के मोनो हैलोजन व्युत्पन्न ही Alkyl halides कहलाते हैं, ये आपने क्लियर किया। और Alkyl halides को आर एक्स से प्रदर्शित करते हैं, जहां आर आपका एल्किल समूह है, it means R equal to C H three C two H five, ये आपका क्या है? मेथिल, एथिल, प्रोपिल, ये है आपका। देखिए यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है एक चीज़, जब एल्केन में देखिए आपका एल्केन है, एल्केन में जब हाइड्रोजन एक निकल जाता है तो उस, उसके स्थान पर एल्किल समूह आ जाता है, ठीक है। यहाँ पर देखिए एल्केन में सी एच फोर था, मेथेन था, लेकिन जब एक हाइड्रोजन निकल जाएगा सी एच थ्री हुआ तो इसका नाम है मेथिल। क्या है? मेथिल, अर्थात ये एक प्रकार का एल्किल समूह हो जाता है, ठीक है। अब देखिए जो Alkyl halides जो होते हैं उनका जो अणुसूत्र होता है वो क्या होता है? Molecular formula of alkyl halides क्या है? C N H two N plus one X. ये क्या है? C N H two N plus one X होता है। ये आपका Alkyl halides के फार्मूले होते हैं, सूत्र होते हैं, ठीक है। जहां आर क्या है, या इसको पहले ही बता दिया गया कि आर एक्स से प्रदर्शित करते हैं, और आर जहां है आपका वो क्या है? आपका एल्किल समूह है, और एक्स आपका क्या है? हैलाइड समूह है। अर्थात इस यौगिक के अंतर्गत आप एल्किल और हैलाइड्स यानी आर और एक्स दोनों के बारे में विधिवत पढ़ेंगे, ठीक है। अब देखिए क्या होते हैं कि इनकी श्रेणी, इसके नाम, और हम लोग अब पढ़ेंगे कि इसके नाम क्या हैं, इसके सूत्र क्या हैं, इसके नाम क्या हैं। इसकी एक सारणी बनाते हैं जिसका नाम, सूत्र सबका सिंपल नाम, आईपीएसी नाम इसका सब अलग-अलग होता है Alkyl halides के, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर कुछ आपके सूत्र लिखाए गए हैं, सूत्र दिए गए हैं, उनके आपको आईपीएसी साधारण नाम, सिंपल नेम लिखने होंगे और आईपीएसी नेम लिखने होंगे, ठीक है। आईयूपीएसी नेम तो आप जानते हैं कि आईपीएसी नाम वो नेम होता है जो पूरे वर्ल्ड में फेमस होता है, एक ही नाम से जाना जाता है।
ये International Union of Pure and Applied Chemistry, कभी-कभी आपसे ऑल इंडिया IUPAC का पूरा नाम भी पूछ लिया जाता है, तो आप इसमें कोई दिक्कत ना करें। इंटरनेशनल आई से होता है International Union of Pure and Applied Chemistry, तो IUPAC नाम होता है। तो अब आप इसके नाम, साधारण नाम और IUPAC नाम लिखते चले। जैसे देखिए यहाँ पर C H three C L है, C H three C L, तो सी एच थ्री क्या है यहाँ पर, यहाँ पर है आपका मिथिल, और ये क्या है क्लोराइड, तो इसका नाम है मिथिल क्लोराइड। क्या नाम है? मिथिल, ये मिथिल क्लोराइड है इसका नाम, ठीक है। यहाँ पर देखिए दो कार्बन है तो एथिल हो जाएगा, इसका नाम है एथिल क्लोराइड, ठीक है। यहाँ पर देखिए क्या है, <coughs> कितने कार्बन है, एक दो तीन, तो जब तीन कार्बन हो जाते हैं तो उसका नाम क्या हो जाएगा, प्रोपिल, ठीक है। तो इसको क्या बोलते हैं, नॉर्मल प्रोपिल क्लोराइड, ठीक है। ये एन होता है नॉर्मल, तीन कार्बन हो जाएगा तो प्रोपिल क्लोराइड, ठीक है। यहाँ पर देखिए क्या है नाम है इसका, देखिए यहाँ पर सी एच थ्री का होल तो ऐसे सी एच सी एल है, तो यहाँ पर एक कार्बन किस तरह से जुड़ा है यहाँ पर देख लीजिए, ये ये सी एच थ्री का होल तो ऐसे, इसका मतलब सी एच ये है, एक सी सी एच थ्री यहाँ जुड़ा हुआ है, एक सी एच थ्री यहाँ जुड़ा हुआ है, और ये सी एल सी एल यहाँ जुड़ा है, ठीक है। तो देखिए जब ये कार्बन श्रृंखला में पार्श्व में कार्बन जुड़ता है तो उसका नाम हो जाता है आइसो, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, ये आइसोप्रोपिल हो जाएगा। क्या होगा, आइसोप्रोपिल क्लोराइड, इसको बोलते हैं <coughs> आइसोप्रोपिल क्लोराइड। यहाँ पर इसको आइसो लिखते हैं, आइसोप्रोपिल क्लोराइड, इसका नाम है आइसोप्रोपिल क्लोराइड्स। इसका देखिए यहाँ पर एक दो तीन चार है, चार कार्बन है, तो चार कार्बन में आपका कितने कार्बन हो जाएंगे, चार कार्बन का आईयूपीएसी नाम आप जो आईयूपीएसी पद्धति में उसका नाम है वो ब्यूट हो जाता है, ब्यूटल हो जाएगा, ब्यूटल क्लोराइड यानी नॉर्मल ब्यूटल क्लोराइड, ठीक है। तो इसका नाम हो जाएगा नॉर्मल को एन से पता करते हैं, ये नॉर्मल ब्यूटिल क्लोराइड, ठीक है। ये कौन सा नाम है, ये आपका साधारण नाम है। अब आपको लिखना है आईयूपीएसी नाम। देखिए आईयूपीएसी नाम क्या होता है, आईयूपीएसी नाम में देखिए क्या होता है, जैसे यहाँ पर आपका सी थ्री सी एल है तो क्या हो जाएगा, ये आपका मेथेन यानी क्लोरोमेथेन हो जाएगा। क्या होगा, क्लोरोमेथेन, ठीक है। <coughs> आईयूपीएसी नाम में क्या हो जाएगा, क्लोरोमेथेन। ये क्या हो जाएगा, क्लोरोएथेन होगा। लिख लो भाई, दिखाई नहीं दे रहा है तो देख लो। सी एच थ्री का यहाँ पर क्या कहेंगे, क्लोरो, क्या कहेंगे, क्लोरो, क्लोरोमेथेन। यहाँ पर क्या है, क्लोरो एथेन, ठीक है। यहाँ पर देखिए क्या है, आपका जो हैलाइड समूह है किधर लगा है, यहाँ लगा है, तो वन टू थ्री क्या हो जाएगा, one chloropropane, one chloro propane. यहाँ पर देखिए क्या होगा, यहाँ पर जहाँ आपने आईएसओ लिखा था, तो जहाँ पर आपने आईएसओ अपनी रखा था वहाँ क्या हो जाएगा, जहाँ आईएसओ आपने लिखा है वहाँ पर देखिए ये देखिए जब आईएसओ आपने लिखा है तो आईएसओ को आईयूपीएसी में क्या लिखेंगे, नॉर्मल को तो आपने वन लिखा है लेकिन आईएसओ में टू। देखिए इसको, इसको कैसे बनाए गए थे, इसको जो बनाया गया था आपका वह है, देखो C H three C H, एक में आपका सी एल था और यहाँ पर ही आपका सी एल थ्री था, ओ नहीं, ये आपका है सी एच थ्री, ये इसका फॉर्म है। तो सी एच थ्री यहाँ था, एक सी एच थ्री यहाँ है, तो C H three C H three से सी एच थ्री का होल ट्वाइस लगा और सी एच है ये यहाँ, तो इसका नाम क्या हो जाएगा, देखो अगर आप इसके, इसका आईयूपीएसी लिखेंगे तो नाम क्या होगा, देखिए चाहे इधर से नंबर के चाहे इधर से, तो देखिए एक दो तीन, ठीक है, या इधर से करेंगे तो एक दो तीन, चाहे इधर करें तो एक दो तीन, क्या होगा, टू क्लोरो प्रोपेन, इसका नाम होगा टू क्लोरो प्रोपेन, ठीक है। इसका आईयूपीएसी नाम में क्या होगा, टू क्लोरो प्रोपेन होगा। यहाँ पर देखिए क्या नाम होगा, यहाँ पर एक दो तीन चार है, नॉर्मल ब्यूटेन है, तो वन क्लोरो ब्यूटेन, क्या नाम हो, क्या नाम होगा, वन क्लोरो, वन क्लोरो ब्यूटेन, ठीक है। तो ये आपके यहाँ पर कुछ साधारण नाम है। अगला देखिए, अगला देखिए, अगला सूत्र है आपका C H three C H C L C H two C H three. इसका जो साधारण नाम है वो क्या होगा? जो इसका साधारण नाम है वहाँ पर ये देखना होगा कि आपका ये क्लोरीन परमाणु है और ये क्लोरीन परमाणु इस कार्बन से जुड़ा हुआ है और ये कार्बन दो कार-, दो कार्बन अदर परमाणुओं से जुड़ा हु-, जुड़ा हुआ है, तो इसका मतलब ये आपका सेकेंडरी एल्किल है। किसका है? एक दो तीन चार, तो ये क्या हो जाएगा? Secondary butyl chloride, secondary butyl chloride इसका नाम होता है। <coughs> देखो Alkyl halides के अनुसार ये प्राथमिक हैलाइड्स, द्वितीयक हैलाइड्स और तृतीयक हैलाइड्स, अर्थात प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्सरी हैलाइड्स तीन प्रकार के होते हैं। तो प्राइमरी हैलाइड्स, यहाँ पर ये कौन सा हैलाइड्स प्रदर्शित करता है? सेकेंडरी, तो इसे कहते हैं सेकेंडरी ब्यूटिल क्लोराइड्स। क्या है? सेकेंडरी ब्यूटिल क्लोराइड। क्या नाम है इसका? Secondary butyl chloride. और सेकेंडरी ब्यूटिल क्लोराइड को किससे प्रदर्शित करते हैं? ये C X C S E S, secondary butyl chloride. यहाँ पर देखिए ये कौन सा है आपका? ये है आपका एक दो और दो कार्बन सी एच थ्री के दो जुड़े हैं, इसका मतलब एक पार्श्व में जुड़ा है, तो इसका नाम है आइसोब्यूटिल क्लोराइड, आइसोब्यूटिल क्लोराइड, ये आइसोब्यूटिल क्लोराइड है। यहाँ पर देखिए क्या है, ये कौन सा, मतलब इसका जो साधारण नाम है, यहाँ पर ये साधारण नाम है। देखिए यहाँ पर ये हैलाइड्स इस कार्बन से जुड़ा है और ये तीन कार्बनों से जुड़ा है, इसका मतलब है ये टर्सरी है, तृतीयक हैलाइड्स है, तो इसको टर्सरी बोलते हैं। टी, ये टर्सरी इतना लिख देंगे तो टर्सरी हो जाएगा तृतीयक, तो, तो ये हो गया, ये हो जाएगा टर्सरी ब्यूटिल क्लोराइड्स। ये भी आपका चार ही कार्बन होता है, तीन यहाँ और एक यहाँ चार, ब्यूटिल क्लोराइड्स। ठीक है, अब आप इसके आईपीएसी नाम देखिए क्या है। आईपीएसी नाम में थोड़ा अंतर होता है। यहाँ पर देखिए एक दो एक दो तीन चार कार्बन है, लेकिन यहाँ पर आपका ये सीएल परमाणु कहाँ जुड़ा है, इस तरह से जुड़ा है। देखिए यहाँ पर C H three C H और यहाँ पर आपका जुड़ा है C L, clear, C H two और सी एच थ्री, इस तरह से जुड़े हैं, ठीक है। तो इसका नाम देखिए, यहाँ पर क्लोरीन परमाणु कहाँ है, यहाँ जुड़ा है, तो इसका क्या नाम हो जाएगा, टू क्लोरो, टू क्लोरो, एक दो तीन चार ब्यूट, और सब में एन लगा है एन, तो इसका नाम हो जाएगा टू क्लोरो ब्यूटेन। क्या नाम होगा, पहले वाले का क्या नाम है इसका, टू क्लोरो ब्यूटेन, क्लियर। या इसका आईपीएसी नाम देखिए क्या है, देखिए यहाँ पर सी एच है और सी एच में एक सी एल थ्री यहाँ जुड़ा हुआ है और एक सी एल थ्री यहाँ जुड़ा हुआ है और यहाँ से एक आपका जुड़ा हुआ है सी एच थ्री, ठीक है। और ये देखिए सी एच थ्री, तो सी एच थ्री यहाँ हो गया, दो गए, यहाँ पर आपका मान लीजिए एक एच जुड़ा हुआ है और यहाँ पर आपका जुड़ा है सी एच टू, देखिए दो जुड़ा है ना, तो सी एच टू हो जाएगा और यहाँ पर आपका जुड़ा है सी एल, ये देखिए, ठीक है। तो ये आपसे पूछ रहा है कि ये इस, किसका नाम है, ये वाला। तो देखिए यहाँ पर वन पर क्लोरो जुड़ा है, टू पर मिथिल जुड़ा है। अगर यहाँ पर आप कहेंगे कि भाई यहाँ पर दो पर मिथिल जुड़ा है तो यम क्लोरीन पे पहले सी आता है फिर यम आता है, तो किधर से आप नंबरिंग करेंगे, इधर से वन टू थ्री, तो क्या नाम हो जाएगा, one chloro two methyl propane. इसका नाम होगा one chloro, one chloro two methyl, और कितने कार्बन है, तीन कार्बन है, एक दो तीन, प्रोप और सब में एन है propane. One chloro two methyl क्या हो जाएगा, प्रोपेन हो जाएगा। ये आपका नाम हो जाएगा कौन, आईपीएसी में। यहाँ देखिए ये थोड़ा डिफिकल्ट है, इसको भी बना करके सीखे। ये कार्बन है और इसी कार्बन से आपके देखो ये, ये कार्बन है और इसी से तीन सी एच थ्री जुड़े हैं, तो सी एच थ्री यहाँ है, सी एच थ्री यहाँ है और सी एच थ्री यहाँ है और एक से आपका जुड़ा है ये, ठीक है। तो आप इसका आईपीएसी कैसे करेंगे, अब इसका चाहे इधर से करें वन टू थ्री, चाहे एक दो तीन और चाहे एक दो तीन, चाहे जिधर से करेंगे, इसी तरह से संरचना बनेगी। तो क्या है, टू, टू पर आपका क्लोरो है और टू पर क्या है आपका मिथिल है, तो क्या हो जाएगा two chloro two methyl propane. इसका आईपीएसी नाम होगा two chloro two मिथिल, और कितने कार्बन है? प्रोप में तीन कार्बन और सब में एन है प्रोपेन। ठीक है, तो ये है आपका आईयूपीएसी नाम। ठीक है, ये आपका आईयूपीएसी नाम है। अब हम आपको Alkyl halides बनाने की विधि, Alkyl halides के गुण, भौतिक गुण, रासायनिक गुण, और इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट है मार्कोनिकॉफ का नियम, खैरास का प्रभाव यानी नियम, ये सब हम आपको पढ़ाएंगे अगले वीडियो में। आप बने रहें हमारे साथ लेक्चर थ्री में। तब तक के लिए जय हिंद, नमस्कार।